Rahul Gandhi का आज से Manipur का दो दिन का दौरा शुरू हो गया है। सुबह Rahul Gandhi इम्फाल एयरपोर्ट पहुंचे और उसके बाद कांग्रेस समर्थक काफिले की शक्ल में Churachandpur की ओर रवाना हुए, जहां Rahul Gandhi का राहत शिविर में शरण लिए लोगों से मिलने का कार्यक्रम पहले से ही तय था, लेकिन राहुल को पुलिस ने रास्ते में ही रोक दिया। तो क्यों पुलिस ने रोका कांग्रेस नेता को और फिर कैसे आगे बढ़े Rahul Gandhi, देखते हैं ये रिपोर्ट। कोई भी रोकने की कितनी कोशिश कर ले, लेकिन Rahul Gandhi Manipur जाएंगे, कांग्रेस पहले ही यह ऐलान कर चुकी थी। और जब Manipur प्रशासन ने राहुल को रोकने की कोशिश की, लेकिन उनकी जिद के आगे रास्ता देना पड़ा। दरअसल Rahul Gandhi इम्फाल एयरपोर्ट से Churachandpur के लिए रवाना हुए, लेकिन 20 किलोमीटर आगे ही विष्णुपुर चेक पोस्ट पर Rahul Gandhi के काफिले को पुलिस ने रोक दिया और अनहोनी का हवाला देते हुए वापस जाने को कहा, जिसके बाद मौके पर कांग्रेस कार्यकर्ताओं के साथ पुलिस का टकराव हुआ। Rahul Gandhi ने भी साफ कर दिया कि वो राहत शिविर का दौरा जरूर करेंगे। बाद में Rahul Gandhi को हवाई मार्ग से जाने की इजाजत दी गई। Rahul Gandhi हेलीकॉप्टर से Churachandpur पहुंचे और राहत शिविर में मौजूद लोगों से मुलाकात की। Rahul Gandhi ने ट्वीट किया, मैं Manipur में अपने सभी भाइयों बहनों को सुनने आया हूं। सभी लोग बहुत स्वागत और प्रेम कर रहे हैं। दुर्भाग्यपूर्ण है कि सरकार मुझे रोक रही है। Manipur को इलाज की जरूरत है। शांति हमारी एकमात्र प्राथमिकता होनी चाहिए। Rahul Gandhi ने राहत शिविर में मौजूद लोगों की तकलीफों को सुना और कांग्रेस पार्टी की ओर से हर संभव मदद का आश्वासन दिया। Rahul Gandhi दो दिवसीय दौरे पर Manipur में हैं। इससे पहले कुछ रिपोर्ट्स में दावा किया जा रहा था कि कांग्रेस नेता दिल्ली लौट रहे हैं, लेकिन कांग्रेस नेताओं ने साफ कर दिया कि Rahul Gandhi के कार्यक्रम में कोई बदलाव नहीं हुआ है। db live ki report.